जाएगा डॉट और इधर लूट जब हम जड़े प्लेश एड पोट करेंगे तो यज़ 꼭at करेंगे तो य हो जाएगा इंफिनिटी यानि हो जाएगा ऑब जीड़ो टू इंफिनिटी एकी पावर माइनस वाई और यह वाई अपाउन वन प्लस एक्स की होड पावर प्लेस एंड माइनस वन अलग अलग करतेंगे यह यह इसके बाद क्या काम करेंगे यहां पर फिर करनी ब्रैकेट के अंदर बेस से में और बावर हो जाएगी यानी इस तरीके से 1 प्लस एक्स की पावर यह बाहर जाएगा जाके पहले वारे आपके इसके लिए वह रांस्टेंट है अब कर ली रेकेट के अंदर क्या हैं इंटीग्रल जीरो टू-ints कि पाव साइंग हो गया और ये फिर बाहर हो जाएगा और फिर आएगा इंटीगरल जीरो टूइनपी एकस कि पाउर उन वन फ्लस एकस कीपाई मुए यह क्या होता है यह बीट सुंक्शन होता यह ने बीटर आफ एंप कामा और लिग भी दिया शुन्स टानस्फार्मिशन और बीटा कि यह प्रूफ है इसको मैंने समझा दिया अब आप इसको पूरा शुरू से आखिर तक देखिए कोई लाइन ना समझना है तो पूछिए सारे लाइस्ट के दूए स्टेप बता दीजी लास्ट के दूए स्टेप में क्या है कि यह जो इंट्यूगल जीडूट की ऐ की पाव य की पाव य की पाव य फेसानद माइन diamonds वन य य मत दी य यह गामा इंफ्लस ए न हो गया है कैसे हो इसओ गया है क्षा कि अपनला जानते हैं पिग मान एन होता है डिफिनिशन इंटीगर 0 to infinity e की पाव माइनस x, x की पाव n-1 dx जब इंटीगर 0 to infinity e की पाव माइनस x, x की पाव n-1 dx होता है तो गामा n होता है आप एक चीज़ और भी जानते हैं कि डिफ्टे इंटीगरेशन की फस्ट जो प्रॉपरिटी थी उसमें क्या होता है कि इंटीगरल fx dx को हम किसी भी alphabed में लिख सकते हैं यानि इंटीगरल fx dx को हम इंटीगरल fy dy में भी लिखेंगे या इंटीगरल fz dj में भी लिख सकते हैं या इंटीगरल ft dt में भी लिख सकते हैं यानि alphabet change होने से उस integral की value के ओपर कोई फरक नहीं पड़ता है, इसलिए integral 0 to infinity e की power minus y, y की power m plus n minus 1 dy है, तो इसको हम देखेंगे, तो m plus 1 क्या है, ये y की power m, power में m plus n minus 1 ऐसे उसमें होता है, x की power n minus 1 तो gamma n हो जाता है, इसलिए यहाँ पर gamma m plus n हुआ है. अब इसके बाद एक constant है, पर next वाला क्या है, ये formula ही है, हमने पिछले turn पर कराया है, transformation और beta function का पहला वाला, दो ही transformation थे, तो पहला वाला उसके ये formula है, बीटा of m का माहिन क्या होता है, integral 0 to infinity, x की power n minus 1, upon 1 plus x की power m plus n, तो उसके प्लेस पर लिखा है, beta of m का माहिन तो ये transformation है, अब इसके बाद मुटिप्लाइ कर दिया है, यानि beta of m का माहिन इधर रखता है, और gamma m प्लेसन इधर जाके नीचे चला जाएगा, तो जाएगा beta of m का माहिन इसी बड़वती, gamma m, gamma n upon gamma m plus n. और किसी बच्चे को कोई दिक्कत हो तो पूछिए, इस ये दो मिनिट में, बच्चे को लाएगा नीचे को लाएगा नीचे को लाएगागा, कि इस तरह कि अब इसके बाद दूसरा एक और फार्मूला है इसके नमेकल बहुत आते हैं कि इंटीग्रल 0 से पाई बाई 2, sin की पाउर N थीटा, cos की पाउर N थीटा, d थीटा is equal to the gamma M plus 1 upon 2, gamma N plus 1 upon 2, whole upon 2, gamma M plus N plus 2 upon 2 यह फार्मूला है इसका पूरूर देखिए जो बीटा फंक्शन में हमने दूसरा फार्मूला कराया था कि since by the transformation of beta function, beta of M, N क्या होता है 2 times integral 0 से pi by 2, sin की पाउर 2M minus 1 थीटा, cos की पाउर 2M minus 1 थीटा, d थीटा तो यह 2 जो उधर चला जाएगा नीचे, यानि integral 0 से pi by 2, sin की पाउर 2M minus 1 थीटा, cos की पाउर 2M minus 1 थीटा, is equal to 1 upon 2, beta of M, N, so beta of M, N, gamma N, M is replaced by M plus 1, 2, and N is replaced by N plus 1 by 2, यानि दोनों जगे M के प्लेस पे M plus 1 by 2 रग दिया है, और N के प्लेस पे N plus 1 by 2 लग दिया है, और हमारा प्रूफ हो गया है, इसी प्रूफ में हमने क्या क्या किया है, कि M और N के प्लेस पे 0 रग दिया है, तो किसी की power 0 जो होता है इसलिए integral 0 से pi by 2 d theta हो जाएगा gamma 1 by 2 gamma 1 by 2 upon 2 gamma 1 तो यह हो जाएगा theta value 0 से pi by 2 और gamma 1 by 2 का whole is upon 2 gamma 1 by 1 होता है इस तरीके से 2 to cancel होके gamma 1 by 2 root पाई आ जाएगा तो यह proof देखिए और यह numerical देखिए कोई दिक्कत हो तो पूछिए कि अबाएगा जाएगा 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 जा झाल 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 तो पूछिए समझ में आ गया हो तो आगे बता है यह नुमाएकल आपका जो है आपको ट्रांस्वर्मिशन और बीटा फंक्शन मालू में सेकेंड वान यह वहीं से स्कार्ट हो जाएगा झाल समंहिए आए बता है हेलो हेलो बोलिए ये सरा दिये ये सरा समझा दिये बता दिया करिए बना हम बैठे रहेंगे उदर आप बैठे रहें अब इसी वे ये जो Firmuela था Integra 0 से Infinity Sine की पावर M Theta कॉस्थ की पावर M Theta B Theta is equal to Gamma N plus 1 by 2 Gamma N plus 1 by 2 upon 2 Gamma N plus 2 by 2 इसी में हम एक बार तो पहला वाले में था कि M और N दोनों हम 0 कर देते हैं तब आता है गामा वन बाई टू हो जादा रूड़ पाई अब क्या होगा एक बार हम यहां पे आप एन जीरो कर देंगे लिखेंगे पूट एन इस इकॉल डिजी जीरो जब हम एन की वैलू जीरो रखेंगे तो आपका कॉस वाला टर्म जो है वो गायब हो जाएगा यानि यह का इंटीगर से ऺए लिखाइव्स के पाउर एम थीटा ओंधर गामा साथा हो जाएगा प्लेशन अपाउझऻ रख्यव्स प्रोली में एम सो एक चाहां एम से प्लेशन इपहुट इसी तरीके से मंक के प्लेसे जीरो रखेंगे तो आएगा के यहीं से पाइघा इसी को गामा एन प्लेस वन बाई-2 एंट कि अपॉर्ण के यूज नहीं होता है आपका पहले वाला यूज होता है अब इसके बाद डिडिट्चंस है कि using यानि यह जो integral 0 से infinity x की पार n-1 upon 1 plus x dx इसकी value होती है pi upon sin n pi इसका use करते हुए एक numerical formula है gamma n, gamma 1-n is equal to pi upon sin n pi इसका proof करना है यानि deduction का use करते हुए इसको proof करना है तो देखिए दिखा है since gamma beta of m, n क्या होता है gamma m, gamma n upon gamma m plus n इसलिए transformation और beta function की value रख देंगे यानि integral 0 से infinity x की power n-1, 1 plus x की power m plus n यह beta of m, n की value रखी है अब putting both side m plus n is equal to the 1, m plus n के place पे 1 रखेंगे और m के place पे 1-n रखेंगे तो यह तो हो जाएगा integral 0 से infinity x की power n-1 upon 1 plus x dx और यह हो जाएगा gamma n के place पे हो जाएगा 1-n गामा n upon gamma 1 gamma 1-1 होता है तो यह formula हो जाएगा gamma n gamma 1-n is equally pi upon sin n-pi यह जाएगा थर नगस्टनuly 1-n to 3-6-2 इस तो यह बोड है पे दोड़ हो यह झातक पूचिए अ कीओशन्य नहाएगा संग्य आएगा हो जाएगात ल ल्कम तो कुए झातक खज़े झाल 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 कि सरांगे बताई आ गया अब इसके बाद इसी एक अभी अबने पार्मिला प्रूफ कराया था गामा वन गामा वन प्रूफ कराया था और यह यह जो अभी आपने बताया है इस वाद में प्रूफ होता है जाएगा है तो ह proton है तो अब उसकी स्थी प्राइब गामा साइन रूड देंगे तो गामा साइन वाइब पाइन 1 लाग देंगे तो गामा वंगामा 1 बाइट वें पाइब की तोवन होती है तो साइन फॉर्स आवे दूसरा दा है दोटिकेशन फार्मूला इसकी बियारस इसके सब्सक्राइब बाना आएं m plus 1 by 2 is equal to the root pi upon 2 ki power 2m minus 1 gamma 2m where m is positive. अब यहाँ पे हमने जो बीटा फंक्शन का जो ट्रांस्फरमिशन का जो दूसरा वाला था उसको लिया है. क्या था कि बीटा फंक्वाइन इसी पॉल्डरी इंटीगर जीरो से 5 by 2 sin की पावर 2m minus 1 theta, cos की पावर 2m minus 1 थी का 80 theta. तो यहाँ पे 2 इधा जाएगा, नीची आ जाएगा और beta of m, n की value हो जाएग, gamma m, gamma m upon gamma m plus n. यह एक step हम बढ़ा के लिखे हैं और इसको equation number 1 माल दिया है. इसके बार put 2m minus 1 को 0 रखा है, यानि n की value 1 by 2 आई equation 1 में. तो अब हम equation 1 में, n के place के 1 by 2 रखेंगे दोनों साइड में. तो हो जाएगा integral 0 से 5 by 2, sin की पावर 2m minus 1 theta, और cos गावर हो जाएगा, d theta, हो जाएगा, gamma m, gamma root pi, यानि n के place के 1 by 2 रखेंगे, तो gamma 1 by 2 होता root pi, इसले root pi दिया है, upon 2, gamma m plus 1 by 2, और इसको equation number 2 माल दिया है. अब फिर equation number 1 में, जहाँ जहाँ, n था, वहाँ माल दिया है, तो होगा integral 0 से 5 by 2, sin की पावर 2m minus 1 theta, cos की पावर 2m minus 1 theta, d theta, जाएगा, यह हो जाएग, gamma m का whole square, हो जाएगा, 2 gamma 2m, तो यह duplication formula में, यहाँ तक, जो सामने, इस बेज़ पे है, तो इसमें अगर कोई step ना समझ में आएगा, तो पूछिए, अगले step बताएगे, कैसे हो गया है, यह हुआ नहीं है, यह put किया गया, दोनों साइड, हम एक चित जानते हैं, कि अगर किसी भी equation के दोनों साइड में, अगर हम कोई काम करते हैं, तो equation के पर कोई फरक नहीं पड़ता है, इसलिए हमने put किया है, 2n-1 equal to 0, तो वहाँ से n की value निकल के आई, n by 2, समझ रहे हैं, दोनों साइड में, n के place पे 1 by 2 put करेंगे, तो वह तो 2n-1 जो है, 0 रखेंगे, तो पॉस 0, 1 हो जाएगा, पॉस की पाउस 0, तो इधर हो जाएगा आपका गामा 1 by 2 root pi, समझ गया हैं? यह सर, और इससे एक equation आई, इसको equation number 2 माल लिया है, फिर दुबारा हमने काम क्या किया है, कि जहाँ n है, equation number 1 में, वहाँ-वहाँ M put कर दिया है, लेकिन दोनों साइड में put किया है, तो यह value आ गई है, ठीक है, अब यहाँ पे काम यह काम यह करेंगे, कि यहाँ पे आप यह जानते हैं, 2 sin theta cos theta क्या होता है, sin 2 theta होता है, इसलिए 2 की power 2m minus 1 को numerator denominator में multiply, divide कर देंगे, left hand side में, और इस तरीके से 2 अंदर चला जाएगा, बन जाएगा 2 sin theta cos theta की whole power 2m minus 1, और अपान हो जाएगा 2 की power 2m minus 1, यह चीज़ हो जाएगी, ठीक हैं, और वो बन जाएगा sin 2 theta, की power 2m minus 1, अब जो आपका denominator में, क्योंकी power 2m minus 1 था, उसमें से 2 निकाल दिया, इस वो उपर चला गया, और वो बन जिया 2d theta, अब यहाँ पे हम 2 theta को हम 5 मान लेंगे, put 2 theta is equal to 5, so that 2d theta हो जाएगा d5, यानि 1 upon 2 की power 2m integral 0 से 5 by 2 हो जाएगा, 0 से 5 हो जाएगा, जो थीटा 0 रखेंगे तो 5 हो जाएगा 0, और थीटा हम 5 by 2 रखेंगे, तो 2 to cancel होके 5 हो जाएगा पाई, तो limit हो जाएगा 0 से पाई, sin, sin की power 2m minus 1 phi, और ये हो जाएगा d5 is equal to the gamma m का whole square upon 2 gamma 2m, अब इसके बाद हमने 5th property रखी है, 5th property क्या होती है, 5th property होती है कि इंटीग्रल 0 से ए, इंटीग्रल 0 से 2A, fx dx is equal to the two times, इंटीग्रल 0 से A, f of x dx, जहाँ पे f of 2A minus x is equal to the fx हो, सबज़ना है, तो ये 5th property थी, तो इसकी मतद से हो गया है, 1 upon 2 की पाद 2m तो हाई है, तो हो जाएगा 2 times integral 0 से 5 by 2, sin की पाद 2m minus 1 phi d phi, is equal to the gamma m का, हो इसका upon 2 gamma 2m, और लिग दिया है, since by the 5th property of diphtin integration, diphtin integration की 5th property है, इसका यूज़ तरहे हमने काम या है, अब इसके बाद फिर replace 5 by theta, जहाँ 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 5 था वहाँ थीटा पूट कर दिया है, तो यह पूट करने के बाद, आपकी equation number 3rd आ गई है, और यह 2 की power 2m और 2 यह इधर ले लिया है, तो उधर हो गया 2 की power 2m minus 1 उपर आ गया है, तो from equation 2nd और 3rd को बराबर लिया काम, cancel होके आपका formula proof हो गया है. तो थीटा वराइप था इसकी बाद, यहां पर देखेंगे तो यहां पर देखेंगे तो यहां पर जीरो से पाई है पर देखेंगे प्रेस पर पाई है यारी एक वेलू तो यहां प्राइब जानते हैं आप जानते हैं साइन यहां पर देखेंगे प्लेस पे फाई है तो साइन पर दीडिगरी मिलए सीटा क्या होता साइन थीटा थे निस साइन हो जाएगा तो इस तो इस कि यहां पर दिखेंगे तो यही रहेगा कि यह आपको हम दिखा भी रहे हैं एक नटा को देखाद देखाद देखेंगे आप कि आप अ कि आप सब्सक्राइब निचे आके हो जाएगा सब्सक्राइब तो इस तरीके से यह सब कैंसे हो के हमारा पूप हो जाता है सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब अब इसके बार नुमारेकल है और अल्फा कामा बीटा फंक्शन यानि अल्फा बीटा का यूज करते हुए यह मैथड़ का